Hey guys, welcome back to my channel Happy Hours. तो कैसे हैं आप लोग? तो आज की recipe में हम बनाने वाले हैं मैक pizza puff. बच्चों को ये बहुत पसंद आएंगे क्योंकि ये pizza पफ्स हैं, तो बच्चे तो pizza बहुत ज़्यादा इंजॉय करते ही हैं। तो चलिए ये recipe स्टार्ट करते हैं। तो pizza puff बनाने के लिए सबसे पहले हमने क्या करना है, फिलिंग को तैयार करना है pizza की। तो उसके लिए मैं ले रही हूँ कढ़ाई में दो चम्मच रिफाइंड ऑयल। आप यहाँ पे बटर का यूज़ भी कर सकते हैं। तेल अच्छे से गर्म हो जाने पर हम इसमें ऐड करेंगे लहसुन। तो यहाँ पे मैंने 10 से 12 कलियाँ लहसुन की बिल्कुल बारीक कट करके लिया है। बस ज़रा सा हमने इस लहसुन को भून लेना है, बस इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए। तो इसके साथ ही मैं ऐड कर रही हूँ एक बारीक कट किया हुआ प्याज। तो अनियन को बारीक आपने चॉप कर लेना है, बहुत मोटा नहीं होना चाहिए, बिल्कुल बारीक आपने अनियन को चॉप करना है। और अब हमने इस प्याज को भी केवल एक मिनट के लिए इसी तरह से लगातार चलाते हुए भून लेना है। हमने इसको ब्राउन नहीं करना है, हल्का सा बस भून लेना है। एक मिनट के बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च। मैंने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ के शिमला मिर्च को बारीक पीसेस में कट किया है। इसको भी इसमें अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो शिमला मिर्च के साथ साथ मैं इसमें ये कॉर्न ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो इसमें अपनी मनपसंद सब्जियां भी ऐड कर सकते हैं। और अगर आपके पास एक्स्ट्रा सब्जियां नहीं हैं तो केवल इनसे भी आपको बहुत ही बढ़िया टेस्ट आने वाला है, एकदम pizza वाला। तो एक मिनट के लिए इन सब्जियों को हमने इसी तरह से लगातार चलाते हुए भून लेना है। थोड़ा सा, बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है। जिस तरह से pizza में हल्की चंकी होती है ना वेजिटेबल्स, उसी तरह से हमने इनको रखना है। तो एक मिनट के बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ नमक। तो स्वाद अनुसार हम इसमें नमक ऐड करेंगे। आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से भी ऐड कर सकते हैं, जितनी क्वांटिटी में आप इन पफ्स को बना रहे हैं। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ उसका मेन इंग्रेडिएंट जो है pizza sauce. ये homemade pizza sauce है। अगर आपको इसकी recipe चाहिए तो आप ऊपर आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। तो इसमें दो चम्मच के करीब मैं pizza sauce ऐड कर रही हूँ। तो pizza sauce ऐड करने के बाद इसको अब हमने इन सारी वेजिटेबल्स में बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। गैस की फ्लेम को हमने यहाँ पे लो ही किया हुआ है, लो टू मीडियम फ्लेम पे ही इसे बनाएं। अदरवाइज़ क्या होगा ना, ये वेजिटेबल्स बहुत जल्दी पक जाएंगी तो ये मज़ा नहीं आएगा उतना अच्छा pizza puff में। तो हमको इन वेजिटेबल्स को पूरी तरह से नहीं पकाना है, चंकी रखना है हमने वेजिटेबल्स को। तो इसको मैं एक मिनट के लिए इसी तरह से इस pizza sauce में रोल करते हुए पका रही हूँ। वैसे तो हमने इसमें pizza sauce ऐड किया हुआ है जिसमें ऑरिगेनो ऑलरेडी होता है, पर फ्लेवर के लिए मैं थोड़ा सा ऑरिगेनो इसमें और स्प्रिंकल कर रही हूँ, जिससे इसका और भी ज़्यादा अच्छा टेस्ट आ जाए।
ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप मार्केट से रेडीमेड pizza sauce यूज़ कर रहे हैं और आपके पास ऑरिगेनो नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। मैंने इसमें चिली फ्लेक्स का यूज़ नहीं किया है क्योंकि जो pizza sauce है हमारा ऑलरेडी बहुत अच्छा स्पाइसी है। अगर आपको और ज़्यादा स्पाइसी इसको बनाना है तो आप इसमें यहाँ पे थोड़ा सा चिली फ्लेक्स को भी ऐड कर सकते हैं। तो ये pizza puff की जो स्टफिंग है बिल्कुल रेडी है। इसको हम एक अलग बोल में निकाल लेते हैं और इसको ठंडा कर लेंगे। तब तक हमारी स्टफिंग ठंडी हो रही है तो आउटर लेयर के लिए हम डो बना के तैयार कर लेते हैं, जिसके लिए मैंने लिया है एक कप मैदा और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ एक चौथाई चम्मच नमक। नमक की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा नहीं रखेंगे क्योंकि हमने फिलिंग में भी नमक डाला हुआ है। और इसके साथ ही यहाँ पे ऐड करेंगे आधा चम्मच बेकिंग पाउडर। इन दोनों को ऐड करने के बाद अच्छे से थोड़ा इसको मिक्स कर लेंगे ताकि ये जो इंग्रेडिएंट्स है वो आपस में अच्छे से मिक्स हो जाए। अब इसकी आउटर लेयर को थोड़ा क्रिस्पी बनाने के लिए मैं यहाँ पे दो बड़े चम्मच ऑयल यूज़ कर रही हूँ। तो इस ऑयल को हमने इस मैदा में डाल देना है जिससे कि ये बाहर का जो लेयर हम बनाएंगे वो अच्छा क्रिस्पी बनेगा। तो इसको भी हमने इस डो में पहले मिक्स कर लेना है। ऑयल की क्वांटिटी इतनी होनी चाहिए कि जब आप इस डो को मल लेंगे और उसके बाद आप इस तरह से इसका एक बंच बनाएंगे तो ये इस तरह से बनना चाहिए। तो ये बिल्कुल परफेक्टली बन गया है। अब इसका हम डो बनाना स्टार्ट करते हैं, जिसके लिए नॉर्मल वाटर से हमने इसका डो बनाना है और अच्छे से इसको मलते हुए हमने गूंद लेना है। तो रोटी का जैसे आटा हम मलते हैं उसी तरह से आपने इस डो को बना के तैयार कर लेना है। तो ये डो जो है हमारा गूंद के तैयार है। अब हम इसको आधे घंटे के लिए ढक कर रख देंगे। तो ये हमारी pizza puff की जो स्टफिंग है बिल्कुल ठंडी हो गई है। अब एट लास्ट हम इसमें ऐड करने वाले हैं चीज़। तो चीज़ को हमने पहले नहीं ऐड किया था और उसको हम इस स्टफिंग को ठंडा हो जाने के बाद ही ऐड करेंगे। चीज़ को मैंने बारीक क्यूब्स में कट कर लिया है। इस तरह से आप भी इसको बारीक बारीक कट कर लें। चीज़ को हमने pizza स्टफिंग में पहले इसीलिए ऐड नहीं किया गरम में, ताकि क्या होगा ना, जब चीज़ जो होगा मेल्ट हो जाएगा और जब हम इसको पफ के बीच में डालेंगे ना तो कहीं कहीं पे चीज़ जो होगा मिसिंग होगा और किसी में बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में चला जाएगा। और मैंने यहाँ पे ये मोज़रेला चीज़ यूज़ किया है, तो क्या होगा थोड़ी देर बाद वो हार्ड हो जाता है, तो इसीलिए इसको हम लास्ट में ऐड कर रहे हैं ताकि जब ये फ्राई होगा इसके अंदर हीट जाएगा तो ये बहुत अच्छे से मेल्ट हो जाएगा सारे पफ्स में। तो ये रेडी है। तो ये डो भी हमारा जो है थर्टी मिनट्स में तैयार हो गया है बहुत अच्छे से। तो इसको एक बार हमने फिर से इस तरह से मल लेना है और अब हम इसको डो को बेलना स्टार्ट करेंगे। तो पहले इस तरह से एक बॉल में बना रही हूँ ताकि इसको बेलने में आसानी रहे। तो प्लेटफॉर्म को क्लीन करने के बाद मैं उसमें थोड़ा सा मैदा स्प्रिंकल कर रही हूँ और अब हमने इस डो को बेलना स्टार्ट करना है और इसको हमने बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलना है, थोड़ा सा थिकनेस में हमने इसको बेल के तैयार करना है।
तो इस डो को बेल लेने के बाद इनको स्ट्रिप्स में मैं कट कर रही हूँ। तो आपको बहुत अच्छे बड़े साइज़ में इन स्ट्रिप्स को कट करना है। तो देखिए कितनी आसानी से आप इस मैक pizza puff को घर पर बना के तैयार कर सकते हैं। बहुत कम मेहनत में ये बन के तैयार हो जाएगा और इसका टेस्ट एकदम यम होता है। आपको मैकडी में जाके पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। तो अब मैं इनको स्क्वायर पीसेस में कट कर रही हूँ। तो जो ये एक्स्ट्रा वाला डो है मैंने साइड से हटा लिया है, इसको हम दोबारा यूज़ करेंगे। तो इनको मैंने स्क्वायर पीसेस में कट कर लिया और देखिए इतनी थिकनेस में ये डो मैंने रखा है। तो इतने ही थिकनेस में आपको इसको रखना है। तो अब डो का मैंने एक स्क्वायर पीस लिया है और उसके ऊपर मैं ये एक स्पून जो है स्टफिंग को रख रही हूँ। तो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में भी आपने इस स्टफिंग को इसमें नहीं रखना है, क्योंकि हमने इसको फ्राई करना है तो ज़्यादा क्वांटिटी में अगर आप स्टफिंग रखते हैं तो कई बार क्या होगा वो फट भी जाता है। तो आपने इसमें बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में स्टफिंग को नहीं फिल करना है। और अब हम इस डो की एक दूसरी लेयर को इसके ऊपर कवर कर देंगे और अच्छे से हमने इसको पेस्ट कर देना है दोनों को आपस में। इसको पेस्ट करने के बाद इसको हमने और अच्छे से सिक्योर करना है, जिससे एक फोक की मदद से मैं इस तरह से इसको पेस्ट कर रही हूँ। एक तो इसमें ये बहुत अच्छा डिज़ाइन भी बन रहा है और साथ ही क्या होगा ना, ये डो बहुत अच्छे से आपस में चिपक जाएगा ताकि जब हम इसको फ्राई करेंगे तो ये खुलेगा नहीं। तो ये बन के तैयार है और इसी तरह से हम सारे डो में स्टफिंग को ऐड करने के बाद बना के तैयार कर लेंगे। तो ये मैं दूसरा पीस भी बना रही हूँ। इस तरह से आपको सारे पीसेस को बना के तैयार कर लेना है। तो थोड़ी थोड़ी स्टफिंग आपको इसके अंदर डालनी है, क्योंकि फ्लेवर बहुत ही बढ़िया हमने इसमें डाला हुआ है। तो स्टफिंग इतनी इनफ है इतने बड़े पीस के लिए, तो इसका फ्लेवर आपको बहुत बढ़िया आने वाला है। तो वापस से मैं क्या कर रही हूँ, एक दूसरी लेयर को इसके ऊपर ढक रही हूँ और पहले हमने इसको हाथ से अच्छे से पेस्ट कर लेना है और फिर फोक की मदद से हमने इसके एजेस को फिर से अच्छे से सिक्योर कर लेना है ताकि ये ओपन नहीं हो। तो मैंने सारे pizza पफ्स को बना के तैयार कर लिया है और फ्राई करने के लिए ऑयल को मैंने गरम कर लिया है। अब हमने क्या करना है, ऑयल गरम हो जाने पर गैस की फ्लेम को लो कर देना है और इन पफ्स को इसमें ऐड कर देना है। तो लो टू मीडियम फ्लेम पे ही हम इन पफ्स को बना के तैयार करने वाले हैं। अगर आप इनको हाई फ्लेम पे पकाएंगे तो क्या होगा, एकदम से डार्क कलर हो जाएगा इसका और अंदर से जो ये मैदा होगा बहुत अच्छे से पकेगा नहीं और हमने जो मोज़रेला चीज़ इसमें ऐड किया है वो भी अच्छे से मेल्ट नहीं होगा। तो चीज़ आप कोई भी इसमें यूज़ करें, बट हमें क्या करना है, मैदा को बहुत अच्छे से क्रिस्पी करना है। तो आपने इसको इसी तरह से लो टू मीडियम फ्लेम पे अलट पलट करते हुए पका लेना है। तो एक टाइम पे एक ही pizza puff को हम फ्राई करने वाले हैं। तो देखिए ये जो पफ हमने बनाया था ये बिल्कुल रेडी है, एकदम बढ़िया गोल्डन हो गया है। इसको हम प्लेट में निकाल लेते हैं और इसी तरह से दूसरा pizza puff को मैं फ्राई कर रही हूँ। याद रहे हमको लो टू मीडियम फ्लेम पे ही इनको फ्राई करना है और एक एक करके ही आप इसको फ्राई करें।
तो देखिए ये दूसरा pizza puff भी बनके बिल्कुल तैयार है, बहुत बढ़िया क्रिस्पी हो गया है। इसको भी हम प्लेट में निकाल लेते हैं और इसी तरह से बाकी के जो बचे हुए pizza पफ्स हैं उनको भी बना के तैयार कर लेंगे। तो आप भी इसी तरह से इन मैक pizza puff को घर पर बनाकर तैयार करिए। बच्चे इसको बहुत इंजॉय करने वाले हैं, साथ ही बड़ों को भी ये बहुत पसंद आते हैं। तो अगर आपको मेरी ये recipe पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि बहुत ही बढ़िया बढ़िया रेसिपीज़ आपको मेरे चैनल पे मिलने वाली है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट टाइम Happyhours पे नई recipe के साथ। Thanks for watching.